Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon In Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पत्नी के आरोप लगाने पर भी पति की ही होगी जीत। आइए जानते हैं ये कैसे संभव है। वर्तमान समय में कोर्ट में 90% से भी ज़्यादा मामलों में झूठ लिखवाया जाता है। ऐसी बातें केस में लिखवाई जाती हैं जिनका केस से कोई भी मतलब नहीं होता। सिर्फ पत्नी का मकसद अपने पति पर प्रेशर बनाना होता है ताकि पत्नी केस को अपने पक्ष में कर सके। इसीलिए केस में पत्नी बढ़ा चढ़ाकर बातों को लिखवाती है और पति पक्ष परेशान हो जाता है कि हमने ऐसा कुछ किया भी नहीं, फिर भी केस में इतना झूठ लिखवाया गया है। कई बार तो पति पक्ष ससुराल वाले या उनके रिलेटिव्स के नाम भी केस में ऐड करवाए जाते हैं। आजकल ये ट्रेंड बन गया है पत्नी का अपने ससुराल वालों पर दबाव बनाने के लिए। बहुत सारे मामले Supreme Court में भी देखे गए हैं जिसमें पत्नी के द्वारा पति और उनके घर वालों पर झूठे मुकदमे किए गए हैं। ऐसे में Supreme Court ने कहा है कि ये एक्ट महिलाओं की प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए हैं। आजकल पत्नी इस एक्ट का प्रयोग हथियार की तरह कर रही है, ना कि फायदे के लिए, क्योंकि फायदा तो तभी होगा जब सच में ये घटना घटित हुई हो। ये स्टोरी बनाई जाती है क्योंकि पत्नी ऐसे आरोप लगाती है तो पत्नी के पास आरोप को साबित करने के लिए सबूत नहीं होते। इस केस में भी पत्नी अपने पति पर संगीन धाराओं के अंदर केस दर्ज करवाती है, लेकिन पत्नी के पास प्रूफ करने के लिए कोई भी सबूत नहीं होते। ऐसे में Supreme Court ने साफ कहा है कि आरोप और शक सबूतों का रूप नहीं ले सकते। आरोप को साबित करने के लिए सबूत का होना बहुत आवश्यक है। जब तक सबूत नहीं है तब तक आरोप और शक के आधार पर किसी भी व्यक्ति को सजा नहीं सुनाई जा सकती। इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।